हेलो व्यूअर्स, नमस्ते। Welcome to my channel Ruby's Rasoi. आपको अगर मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोज़ को लाइक कीजिए और नीचे दी गई बेल बटन पर क्लिक कीजिए। तो चलिए आज हम बनाते हैं हमारी आज की recipe.
तो आज की हमारी recipe है Ridge Gourd के छिलके से बनी वड़ा। Ridge Gourd की करी आपने बहुत खाई होंगे, लेकिन आज हम उसके छिलके से वड़ा बनाएंगे। ये मेरी मम्मी की recipe है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने दो Ridge Gourd लिया है इसी साइज के, एक चॉप्ड की हुई ऑनियन, थोड़े से लहसुन, बेसन, जीरा, नमक और दो हरी मिर्च। तो पहले हम इस Ridge Gourd के छिलके को निकाल के इसे बॉईल कर लेंगे। मैंने इसे पानी के साथ नमक और हल्दी मिला के दस मिनट तक बॉईल कर लिया है। अब हम इसको मिक्सी में डालेंगे। इसके साथ मिलाएंगे लहसुन, जीरा, नमक और हरी मिर्च मिला के इसका पेस्ट बना लेंगे। अभी हमने इसका पेस्ट बना लिया है। इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। अब हम इसमें मिक्स करेंगे कटी हुई ऑनियन, बेसन और थोड़े से जीरा पाउडर मिला के मिक्स कर लेंगे। हम इसमें थोड़ी और बेसन डालेंगे क्योंकि मिक्सचर का हमें थोड़ा थिक बनाना है। अभी हमारा मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। गैस में फ्राइंग पैन गरम करके इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाएंगे। अब हम हमारे बनाए हुए मिक्सचर को पैन में कुछ इस तरह से स्प्रेड कर देंगे। इसे छोटे छोटे साइज करके इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। वड़े की साइज के जैसा इसे बना लेंगे। इसे चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे, फिर हम इसको पलट देंगे। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम रखी है, इसे मीडियम फ्लेम में ही पकाना है।
इस तरह से हम सारे बड़े को पलट लेंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे ताकि बाकी के साइड भी अच्छे से फ्राई हो जाए। अब हमारा वड़ा बनके रेडी हो चुका है। ये recipe आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और आपको ये कैसी लगी मुझे कमेंट में बताइए। ऐसे ही और रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए। Thank you.